नमस्कार दोस्तों, समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता, पूर्व मंत्री विधायक पारसनाथ यादव और पूर्व विधायक सनातन पाण्डेय लखनऊ के वेदांता अस्पताल में भर्ती हैं। दोनों नेताओं को देखने के लिए गाजीपुर से सपा के विधायक डॉक्टर वीरेंद्र यादव और उनके साथ युवा नेता मन्नू अंसारी उन्हें देखने के लिए लखनऊ वेदांता अस्पताल पहुंचे। आपको बता दें कि पूर्व मंत्री पारसनाथ यादव की तबीयत काफ़ी दिनों से खराब है। तबीयत खराब होने के कारण उन्हें लखनऊ के वेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया है और उनका इलाज चल रहा है। आपको बता दें कि सपा विधायक वीरेंद्र यादव और युवा नेता मन्नू अंसारी ने दोनों नेताओं से मुलाकात किया और उनकी तबीयत का हालचाल जाना। वीरेंद्र यादव ने कहा कि पूर्व मंत्री पारसनाथ यादव और पूर्व विधायक सनातन पाण्डेय की तबीयत पिछले दिनों से काफ़ी खराब हो गई थी। उन्हें बेहतर इलाज के लिए लखनऊ के वेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उन्होंने कहा कि हम युवा नेता मन्नू अंसारी के साथ दोनों नेताओं का हाल चाल जानने पहुंचे। बेहतर इलाज से उनका स्वास्थ्य सुधार में हो रहा है। आपको बता दें कि पूर्व मंत्री पारसनाथ यादव काफ़ी दिनों से बीमार चल रहे हैं, जिस कारण उनको लखनऊ के मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया है और पूर्व विधायक सनातन पाण्डेय भी काफ़ी दिनों से बीमार चल रहे हैं और उनका भी वहीं इलाज चल रहा है। गाजीपुर से सपा विधायक डॉक्टर वीरेंद्र यादव और युवा नेता मन्नू अंसारी ने उनसे मिला और उनका हाल चाल जाना। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।